अभी जैपूर में हूँ और यह जैपूर का पांच बत्ती सिंगनल है अधिक रखता है अधिक रखता है क्योंकि मैन सिंगनल है इसी मैन सिंगनल के उपर ही एक साइड में यह दिया हम जाते हैं तो राजमंदिर सिनेमा है और सिधा अमाई रोड है तो यहां से यह वीडियो आज चाह शुरू हुआ है और आज हम इस वीडियो में जैपूर सहर के मार्केट को देखने वाले हैं तो पूरा वीडियो देखें आपको कुछ आइडिया जैपूर के बारे में होने वाला है इस वीडियो में क्योंकि मैं आपको मार्केट ही दिखाऊंगा आज और पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको अच्छी जानकारी इसकी मिलेगी आईए वीडियो सुरू कर देते हैं यहां से पांच बत्ती एमाई रोट से यह हमने शुरू किया है और यह सामने जैंती मार्केट है आईए चलते हैं यह हम जैंती मार्केट के अंदर आ गए है और यह इलेक्ट्रोनिक का मेन बाजार है इलेक्ट्रोनिक की हर वो चीज आपको यहां मिलती है कंडेसर, केबल, फोर्म, पाईब, मसीन, लेप्टोप, टेस्टोप, प्रिंटर शोप और अलग-अलग कंपनियों के जो हैं ब्राण यह आपको यासी मिल जाते हैं आईए और आगे चलते हैं यहां तक यह जैंती मार्केट था और आगे इंद्रा बजार शुरू होता है और सामने जो यह रोड चल रहा है लेप्ट से राइट का यह इधर विदाय क्वार्ट्र को जाता है और इधर ये पुरानी सिटी से आता है और पुरानी सिटी को जाता है आईए इंदरा बजार में अंदर चलते हैं अभी इंदरा बजार में आगे हैं इधर ये जैंती बजार था जिदर से हम चल के आए हैं और ये इंदरा बजार का चोक है यहांपर जहांपर ये ओटो कार प पिंक जो कलर है वो यहाँ से शुरू होता है यह देखे आप आईए इधर अंदर चलते हैं इंदरा बजार को देखते हैं आज और यह इंदरा बजार का सिंग द्वार है यह यहाँ गेट है इसे शिंग द्वार बोलते हैं और यही जूम करके मैं दिखा हो तो यहाँ लिखा हूँ अभी है शिंग द्वार गाड़ी आगे आगे दिखा ने यह भी दिख रहा आपको यह सिंघ द्वार है इस मंदिर के उपर corner पे ATM के पास में यह लिखा हुआ है और इस यही सिंघ द्वार है इस में से entry होती है यहांच शुरू होती है इस side में यह बाहर का area हो गए और यह अंदर का area हो गए इने यह고 city का gate बने थे city बनीते थे ये gate बनेते तो ये सिंग द्वार इसके अंदर ये city है और इसके अंदर ये इंद्रा बजार है अंदर ये एक इदर गली जा रही है जो खजानों वालों का रास्ता जिसे बोलते है इदर कही नाम दिखा हुआ है जोम करके दिखाऊं तो आईए और आगे चलते हैं इंद्रा बजार के अंदर और ये इंद्रा बजार में कपड़ों की दुकाने हैं यहाँ पर सिंग द्वार से चलके आए हैं तो यहाँ तक इदर ये सिंग द्वार और खजानों वालों का रास्ता था और यहाँ से यहां तक यह आप देखें दिए कपड़े ही कपड़े आपको यहां पर दिखाई देते हैं और यह पिंक कलर की पूरी दुकाने डिजाइन की हुई आप देखें यह पूरा डिजाइनिंग से बनाया हुआ इंद्रा बजार और इधर तक यह आगे तक आगे अजमेरी गेट तक यह पूरा मार्केट है आईए आगे चलते हैं पूरा मार्केट आज देखेंगे इस वीडियो में बने रहे हैं आप और यह एक और मार्केट इंद्रा बजार को लगता हुआ ही अराइसर प्लाजा यह राइसर प्लाजा है और यह इसके सामने के पूरा मार्केट यह राइसर प्लाजा काफी बड़ा मार्केट और यह राजस्तान का सबसे बड़ा एक मॉल है राइसर पलाजा जो टेकलोजी जितनी भी है वो आपको यहां मिल जाती है इलेक्ट्रोनिक जो सामान है कहीं भी नहीं मिलेगा तो आपको यहां मिल जाएगा आप यहां से ले सकते हैं राजस्तान की मैं बात करा हूं पूरे राजस्तान में नी राजस्तान में सबसे बड़ा ये मॉल राईसर पलाजा जरूर एक बार देखें यह दिया आपको कुछ इलेक्टोनिक चाहिए तो आपका सामान यहां मिल सकता है और यह इसके सामने वही दुकाने हैं वही मार्केट पूरा जो सामान अंदर मिलता है वो इक कोई यहां भी मिल जाता है बाहर भी आईए और आगे चलते हैं और राईसर पलाजा के बाद में यहां यह इंदरा बजार का आखरी कोना इधर से ही हम चलके आये ते सिंग द्वार से जहां से यह पूरा मार्केट शुरू होता है इ यहां यह मार्केट इंदरा बजार एंड हो जाता है और यह सामने अजमेरी गेट है अजमेरी गेट की यह इंटरी पॉइंट है यहां से बाहर निकलेंगे तो सिटी से बाहर निकल जाते हैं जो पुरानी सिटी है और यहां से अंदर आते हैं तो यह पुरा मार्केट यहां पुराना सिटी जिसे पिंक सिटी बोलते हैं यहीं इसी गेट से अंदर आने पर शुरू हो जाता है इसे अज मेरी गेट बोलते हैं तो इस वीडियो को यहीं तक रखेंगे यह वीडियो हमने सिंग द्वार से पहले शुरू किया था सिंग द्वार से समझ ले आप और अज मे जए हिन जए भारत